ऐसी बेइज्जती तो दोस्तों आज से पहले शायद ही कभी हुई होगी। पहले साहेब को लाल आँख दिखाई, उसके बाद कहा कि भाई हमारा देश छोटा नहीं है कि किसी की धौंस सहेगा, और अब आलम यह है कि भारतीय सैनिकों को अपने देश से निकालने के लिए डेडलाइन तक दे दी गई है। दोस्तों मालदीव में बताया जाता है कुल 88 भारतीय सैनिक तैनात हैं। वो इसलिए क्योंकि जो हेलीकॉप्टर भारत ने तोहफे में मालदीव को दिए थे उसके रखरखाव के लिए वहाँ पर भारतीय सैनिकों को तैनात किया गया था। अब जाहिर सी बात है, देखिए दोस्त था मालदीव भारत का, और भारत ने जितनी मदद शायद मालदीव की की है उतनी शायद ही किसी देश से उसको मालदीव को उतनी मदद मिली हो। अगर आप पर्यटकों की बात करेंगे, टूरिस्टर्स की बात करेंगे, तो वो भी भारत से ही सबसे ज्यादा मालदीव में जाते थे। अभी फिलहाल मालदीव के जो राष्ट्रपति मुइज्जू हैं वो इस कदर ऐसे तेवर इसलिए दिखा रहे हैं दोस्तों क्योंकि चीन से 20 समझौतों पर हस्ताक्षर हो गए हैं और चीन के साथ ये जो समझौते हैं ये मालदीव के पर्यटन को भी ऊंचाई तक ले जाएगा, ऐसा मा-, अ, अ, मालदीव के राष्ट्रपति मुइज्जू का हो सकता है सोचना हो, और इसीलिए वो भारत के साथ रिश्ते बिगाड़ रहे हैं। मगर सवाल ये है दोस्तों कि अगर विश्वगुरु वाली इमेज हमारी पूरी दुनिया में बन चुकी है, साहेब ने झंडे गाड़ दिए हैं बिल्कुल, तो फिर सवाल ये कि मालदीव जैसा देश जो कि भारत पर काफी हद तक बीते समय तक निर्भर रहा है दोस्तों, मालदीव हमें आँख दिखा रहा है और हमारे सैनिकों को, अ, वहाँ देश छोड़ने के लिए कह रहा है दोस्तों। सोचिए कि ये कितना ज्यादा अपमानजनक है, भारत के लिए कितना ज्यादा अपमानजनक है, जबकि अभी भी भारत की तरफ से रिश्ते सुधारने की बात कही जा रही है। कहा जा रहा है कि हम कई दौर की बैठक कर रहे हैं मालदीव के साथ और रिश्ते सुधारने पर बातचीत हो रही है। फिर सवाल ये उठता है कि जब वो हमें इतनी, आ, आ, तरड़ कर, आँखें तरड़ कर देख रहा है तो हम उसे माकूल जवाब क्यों नहीं दे सकते? पड़ोसी मुल्क है वो हमारा, बेशक पड़ोसी मुल्क है, लेकिन क्या इतनी ज्यादा इमेज खराब हो गई है कि अब भारत जैसे देश जो जिसको विश्वगुरु बना दिया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल में, अब विदेश नीति को हमारे, अ, देश को इस कदर वो लाल आँख दिखाएँगे? ये बड़ा सवाल है दोस्तों जो इस वक्त खड़ा हो रहा है। साहेब ने जो डंका बजाया है पूरे विश्व भर में, मालदीव में जाकर वो कैसे फट गया, इस खबर में आपको बताने की कोशिश करूँगी दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं दी कंटाप। दोस्तों फिलहाल एक खबर पर बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है और वो जो खबर है वो मालदीव को लेकर है। बीते दिनों ये पूरा मामला तब शुरू होता है जब लक्षद्वीप, अ, पर जाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अपने फोटो सेशन करवाते हैं, कभी कुर्सी पर बैठकर तो कभी समुद्र में उतरकर तो कभी चलते हुए शॉल पहनकर, और ये सब कुछ करते हुए प्रधानमंत्री मोदी जी लक्षद्वीप की तारीफ करते हैं। मुइजू सरकार के मंत्री प्रधानमंत्री मोदी जी पर टीका टिप्पणी करते हैं और मोदी जी पर टीका टिप्पणी करते हुए आ, जो उनके बयानबाजी होती है वो पूरी तरह से भारत के खिलाफ होती है। हालांकि देखिए, भारत के खिलाफ मालदीव के तेवर उसी दिन हो गए थे जिस दिन मुइजू मालदीव के राष्ट्रपति बने थे और उन्होंने नारा दिया था इंडिया आउट का। उसी दिन समझ जाना चाहिए था कि आगे चलकर रिश्ते खराब हो सकते हैं और हमें रिश्ते सुधारने पर ध्यान देना चाहिए था, मगर हो सकता है दोस्तों कि सब कुछ हल्के में ले लिया गया हो। ना सिर्फ उधर से प्रतिक्रिया सामने आई बल्कि इधर से भी जितने समर्थक हैं सत्ताधीन पार्टी के, उन्होंने घेरना शुरू कर दिया। आलम यह था कि हमारे बॉलीवुड के वो सेलिब्रिटीज जो ज्यादातर हमारे देश में संजीदगी भरे मुद्दों पर कुछ बोलते नहीं है, उन्होंने भी तारीफ करनी शुरू कर दी कि हाँ, हमें लक्षद्वीप का दौरा करना चाहिए। देखिए, बहुत अच्छी बात है, हम अपने देश की धरोहरों का सम्मान करें, हम अपने देश का सम्मान करें, कुछ भी हो। प्रधानमंत्री हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी, मोदी जी प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान है, अगर उनका कोई अपमान करता है तो बिल्कुल इस बात की आलोचना होनी चाहिए और वो सहनशील नहीं होगा। मगर फिर सवाल ये उठता है कि आप ये कहते हैं, दावा करते हैं आप देश में कि जब से प्रधानमंत्री मोदी जी सत्ता में आए हैं हमारी विदेश नीति ने आसमान की ऊंचाइयां छुई हैं, बुलंदियां छुई है। फिर सवाल ये उठता है कि भाई इतनी बुलंदियां छू ली, सातवें आसमान पर जो है तरक्की कर रहा है हमारा देश विश्व भर में, तो फिर सवाल ये कि मालदीव से हमारी क्यों नहीं बन पाई, मालदीव से भी बिगड़ गई। और ऐसा नहीं है दोस्तों कि मालदीव जैसे पड़ोसी देश से ही सिर्फ और सिर्फ हमारी बिगड़ी है। सवाल इसलिए भी खड़े होते हैं क्योंकि बीते कुछ सालों में कई ऐसे हमारे पड़ोसी देश हैं जिनके साथ हमारे रिश्ते न सिर्फ बिगड़े हैं बल्कि बद से बदतर हो चुके हैं। चीन उसमें से सबसे बड़ा उदाहरण है। ऐसा नहीं है कि चीन के साथ हमारे रिश्ते पहले से ही खराब है, चीन के साथ रिश्ते हाल के कुछ सालों में ज्यादा खराब हुए हैं। अब तो सरकार ने भी मान लिया था, थोड़े समय पहले सरकार की तरफ से बयान सामने आया ना कि सरकार हमारे और चीन के रिश्ते जो है वो नॉर्मल नहीं है। तो जब नॉर्मल नहीं है रिश्ते, जाहिर सी बात है कि वो पूरी कोशिश करेगा कि जिस पड़ोसी से हमारी बिगड़े उस पड़ोसी को वो अपने पास बुलाए और उसका ऐसा स्वागत सत्कार कर दे, ऐसे उसको सर पर चढ़ा ले कि फिर वो भारत के खिलाफ हो जाए। मालदीव ने भी वही किया दोस्तों, मालदीव जाकर खुद चीन के अभी इस वक्त गोद में बैठ चुका है, ये कहने में मुझे कोई गुरेज नहीं है। मालदीव और चीन के बीच में 20 चीजों को लेकर समझौता हुआ है, 20 समझौते पर हस्ताक्षर किया है मालदीव ने। उसके बाद से ऐसा हो सकता है कि चीन की तरफ से जो पर्यटन है वो बढ़े। अब जाहिर सी बात है, अब पहले हो सकता था कि भारत की तरफ से जितने भी पर्यटक हैं वो सबसे ज्यादा जाते होंगे मालदीव, जैसा कहा जाता रहा है अभी तक कि जितने भी टूरिस्ट हैं सबसे ज्यादा अगर टूरिस्ट मालदीव से, मालदीव कहीं जाते थे तो भारत के लोग ज्यादातर मालदीव जाते थे। तो टूरिज्म में सबसे बड़ा योगदान अगर किसी ने किया है मालदीव के टूरिज्म में तो वो भारत ने किया है। लेकिन अभी इस वक्त मालदीव सब कुछ भुला चुका है दोस्तों, और उसने क्या कह दिया है, उसने हमारे सैनिकों को 15 मार्च तक की डेडलाइन दे दी है और कह दिया है कि 15 मार्च तक भारत अपने सैनिकों को मालदीव से हटाए। अब ये क्यों हो रहा है, इसको समझने की कोशिश कीजिए। आपकी स्क्रीन पर जो खबर मैं दिखा रही हूँ दोस्तों, उस खबर का कहना है कि मालदीव ने अब अपने यहाँ से भारतीय सैनिकों को हटाने के लिए समय सीमा तय कर दी है। मालदीव के राष्ट्रपति MohamedMuizzu ने कहा है कि भारत सरकार 15 मार्च से पहले द्वीप समूह राष्ट्र से अपनी सैन्य उपस्थिति हटा ले। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को निशाना बनाने वाले मालदीव के मंत्रियों की हालिया अपमानजनक टिप्पणियों पर दोनों देशों के बीच तनावपूर्ण राजनयिक संबंधों के बीच आया है। नवंबर 2023 में मालदीव के नए राष्ट्रपति मुइज्जू बने थे दोस्तों, और उसके बाद से ही अगर देखा जाए तो भारत के साथ जुड़ाव कम हो रहा है, चीन के साथ ज्यादा हो रहा था। अभी अगर देखा जा रहा है तो आधिकारिक तौर पर भारत से देश में तैनात सैन्य कर्मियों को वापस लेने का उन्होंने अनुरोध किया। जैसा मैंने शुरुआत में बताया, तोहफे में कुछ हेलीकॉप्टर्स दिए गए थे आ, मालदीव को। मालदीव उसका रखरखाव कर नहीं सकता था, हमने बाकायदा अपने सैनिक दिए उनको कि 88 सैनिक जो हैं वो उस हेलीकॉप्टर का रखरखाव करेंगे या जो भी जरूरत पड़ेगी मालदीव को, मालदीव के साथ भारत हमेशा खड़ा है। मालदीव ने क्या किया है वो आपकी नजरों के सामने है दोस्तों। तो हम रिलेशंस को मेंटेन क्यों नहीं कर पा रहे हैं, सवाल ये है। मुइज्जू जब से राष्ट्रपति बने हैं उनका शुरुआती दौर से ही जो भारत के खिलाफ रवैया था आक्रामक नजर आया है, इसमें कोई दो राय नहीं है और ये साफ सीधे तौर पर नजर आ रहा है शुरुआत से लेकर अब तक जब से वो बने हैं राष्ट्रपति। लेकिन हमारे देश की सरकार को ये ध्यान देना चाहिए था या रिलेशंस बनाने पर ध्यान देना चाहिए था कि कुछ भी ऐसा ना हो जिससे ये रिलेशन और बिगड़े, क्योंकि अगर रिलेशन बिगड़ते हैं तो ना सिर्फ मालदीव के साथ रिलेशन बिगड़ेंगे बल्कि उसका सीधा फायदा चाइना उठाएगा, जो चीन उठा रहा है। आपने देखा बीजिंग में बाकायदा इनका स्वागत किया जाता है, रेड कारपेट पर इनका स्वागत किया जाता है मुइज्जू का। ये वहां जाते हैं तो ये भी बताया गया कि 21 तोपों की सलामी इनको दी गई। सोचिए, भारत से जो रिश्ता बिगाड़ेगा चीन उसको पूरी 5 स्टार सुविधा सुविधा देगा। चीन ये हमेशा से दिखाता आया है और अभी भी वही दिखा रहा है दोस्तों। ना चीन को हम लाल आंख दिखा पा रहे हैं, ना मालदीव को हम माकूल जवाब दे पा रहे हैं। आखिर क्यों, वजह क्या है?
ये सवाल है दोस्तों। ये जो खबर है, ये खबर कहती है कि मालदीव के राष्ट्रपति के कार्यालय द्वारा की गई घोषणा में कहा गया कि उनका देश उम्मीद करता है कि भारत लोगों की लोकतांत्रिक इच्छा का सम्मान करेगा। यह अनुरोध तब किया गया जब मुइजू ने माले में भारत के पृथ्वी विज्ञान मंत्री किरण रिजिजू से मुलाकात की थी और इसके कुछ दिन बाद खबर आई थी कि भारत सरकार ने सैनिकों को वापस बुला लेने का फैसला लिया है। ये बात बिल्कुल सही है कि भारत सरकार ने खुद ही फैसला लिया कि भारत के सैनिकों को वापस बुलाया जाएगा, क्योंकि मुइजू जो है वो वहां के राष्ट्रपति बन गए थे दोस्तों, और उसके बाद उन्होंने इंडिया आउट का जो नारा दिया, उसके बाद तो और उनके तेवर जो है आक्रामक नजर आ रहे थे। जाहिर सी बात है, हमने जो मदद की है, अगर आपको उस मदद की कद्र नहीं है तो हम अपने सैनिकों को वापस बुलाएंगे। लेकिन आप सोचिए कि सैनिकों को वापस बुलाने का फैसला लिया गया था, डेडलाइन नहीं तय की गई थी। मुइजू डेडलाइन तय करके करके बता रहे हैं कि भाई 15 मार्च तक का आपके पास समय है, अपने सैनिकों को वापस बुला लीजिए। क्या ये भारत का अपमान नहीं है? क्या यह हमारे देश का अपमान नहीं है दोस्तों? क्या ये भारत की विदेश नीति का अपमान नहीं है? पूरे विश्व भर में आपने विश्वगुरु की छवि बनाई है, ऐसा आप दावा करते हैं, तो क्या आपके उस दावे का अपमान नहीं है? ये सवाल है। आप क्या सोचते हैं दोस्तों इस सवाल पर? अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।